हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study station with H M में। तो फ्रेंड्स, आज हम RBSE class 10th Hindi Kshitij chapter number 11 के पार्ट 5 को कंटिन्यू रखेंगे। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को SUBSCRIBE करें और SUBSCRIBE करके बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। पेज नंबर 48 के स्टार्टिंग से स्टार्ट करेंगे। मोहसिन ने एड़ी चोटी का जोर लगाकर कहा, एड़ी चोटी का जोर लगाकर कहा, एड़ी चोटी का जोर, इस पर अंडरलाइन कीजिए, ये एक मुहावरा है और इसका मतलब होता है पूरा प्रयास करना, ठीक है ना। मोहसिन ने एड़ी चोटी का जोर लगाकर कहा, अच्छा पानी तो नहीं भर सकता। हामिद ने चिमटे को सीधा खड़ा करके कहा, बिश्ती को एक डांट बताएगा तो दौड़ा हुआ पानी लाकर उसके द्वार पर छिड़कने लगेगा। मोहसिन परास्त हो गया, पर महमूद ने कुमुक पहुंचाई। मोहसिन परास्त, परास्त हो गया पर महमूद ने कुमुक पहुंचाई, कुमुक यानी सेना पहुंचाई। अगर बच्चू पकड़ा जाए तो अदालत में बंधे बंधे फिरेंगे, तब तो वकील साहब के पैरों पड़ेंगे। हामिद इस प्रबल तर्क का जवाब न दे सका। उसने पूछा, हमें पकड़ने कौन आएगा? नूरे ने अकड़कर कहा, ये सिपाही बंदूक वाला। हामिद ने मुंह चिढ़ाकर कहा, यह बेचारे हम बहादुर रुस्तम हिंद को पकड़ेंगे। अच्छा लाओ अभी जरा कुश्ती हो जाए, अच्छा लाओ अभी जरा कुश्ती हो जाए। इसकी सूरत देखकर तो <clears throat> इसकी सूरत देखकर दूर से भागेंगे, पकड़ेंगे क्या बेचारे। मोहसिन को एक नई चोट सूझ गई। मोहसिन को एक नई चोट सूझ गई, तुम्हारे चिमटे का मुंह रोज आग में जलेगा। उसने समझा था कि हामिद लाजवाब हो जाएगा, लाजवाब यानी उत्तर देने में असमर्थ हो जाएगा, लेकिन यह बात ना हुई, लेकिन यह बात ना हुई। हामिद ने तुरंत जवाब दिया, आग में बहादुर ही कूदते हैं जनाब, तुम्हारे ये वकील, सिपाही और बिश्ती औरतों की तरह घर में घुस जाएंगे। आग में कूदना वह काम है जो यह रुस्तम हिंद ही कर सकता है। आग में कूदने पर अंडरलाइन कीजिए, ये एक मुहावरा है, जानबूझकर मुसीबत में पड़ना इसका अर्थ है। महमूद ने एक जोर लगाया, वकील साहब कुर्सी मेज पर बैठेंगे, वकील साहब कुर्सी मेज पर बैठेंगे, तुम्हारा चिमटा तो बावर्ची खाने में जमीन पर पड़ा रहेगा। इस तर्क ने सम्मी और नूरे को भी सजीव कर दिया, मतलब जीवन जी उठा दिया। कितने ठिकाने की बात कही है पट्टे ने, चिमटा बावर्ची खाने में पड़े रहने के सिवा और क्या कर सकता है। हामिद को कोई फड़कता हुआ जवाब ना सूझा तो उसने धोधेली शुरू की। क्या शुरू की? धोधली, इसका मतलब होता है बेईमानी शुरू की। मेरा चिमटा बावर्ची खाने में नहीं रहेगा, मेरा चिमटा बावर्ची खाने में नहीं रहेगा। वकील साहब कुर्सी पर बैठेंगे तो जाकर उन्हें जमीन पर पटक देगा और उनका कानून उनके पेट में डाल देगा। बात कुछ बनी नहीं।
बात कुछ बनी नहीं, खासी गाली गलौज थी। कानून को पेट में डालने वाली बात छा गई। ऐसी छा गई कि तीनों सूरमा मुंह ताकते रह गए। सूरमा यानी योद्धा। मानो कोई धेलेचा कनकौआ किसी गंडे वाले कनकौए को काट गया हो। अब धेलेचा कनकौआ यानी होता है सस्ती पतंग, किसी गंडे वाले कनकौए यानी कीमती पतंग को काट गया हो। कानून मुंह से बाहर निकालने वाली चीज है, उसको पेट के अंदर डाल दिया जाना बेतुकी सी बात होने पर भी कुछ नयापन रखती है। हामिद ने मैदान पर मैदान मार लिया। हामिद ने क्या मैदान मार लिया? उसका चिमटा रुस्तम हिंद है। अब इसमें मोहसिन, महमूद, नूरे, सम्मी किसी को भी आपत्ति नहीं हो सकती। विजेता को हारने वालों से जो सत्कार मिलना स्वाभाविक है वह हामिद को भी मिला। औरों ने तीन तीन चार चार आने पैसे खर्च किए पर कोई काम की चीज ना ले सके। हामिद ने तीन पैसे में रंग जमा लिया। सच ही तो है, खिलौनों का क्या भरोसा। सच ही तो है, खिलौनों का क्या भरोसा, टूट फूट जाएंगे। हामिद का चिमटा तो बना रहेगा बरसों। संधि की शर्तें तय होने लगी। मोहसिन ने कहा, जरा अपना चिमटा तो दो, हम भी देखें, तुम हमारा बिश्ती लेकर देखो। मोहसिन ने कहा, जरा अपना चिमटा तो दो, हम अपनी देखें, हम भी तो देखें, तुम हमारा बिश्ती लेकर देखो। महमूद और नूरे ने भी अपने अपने खिलौने पेश किए। हामिद को इन शर्तों को शर्तों के मानने के में कोई आपत्ति न थी। चिमटा बारी बारी से सबके हाथ में गया और उनके खिलौने बारी बारी से हामिद के हाथ में आए। कितने खूबसूरत खिलौने हैं। हामिद ने हारने वालों के आंसू पोंछे। हामिद ने हारने वालों के आंसू पोंछे। मैं तुम्हें चिढ़ा रहा था, सच। यह चिमटा भला इन खिलौनों की क्या बराबरी करेगा। मालूम होता है अब बोले अब बोले, यानी ये दूसरे लोग ने बोला। लेकिन मोहसिन की पार्टी को इस दिलासे से संतोष नहीं होता। लेकिन मोहसिन की पार्टी को इस दिलासे से संतोष नहीं होता। चिमटे का सिक्का खूब बैठ गया है। चिमटे का सिक्का खूब बैठ गया है। चिपका हुआ टिकट चिपका हुआ टिकट अब पानी से नहीं छूट रहा है। मोहसिन, लेकिन इन खिलौनों के लिए कोई हमें दुआ तो ना देगा। महमूद, दुआ को लिए फिरते हो, उल्टे मारना पड़े। अम्मा जरूर कहेगी कि मेले में यही मिट्टी के खिलौने तुम्हें मिले। हामिद को स्वीकार करना पड़ा कि खिलौनों को देखकर किसी की माँ इतनी खुश ना होगी। हामिद को स्वीकार करना पड़ा कि खिलौनों को देखकर किसी की माँ इतनी खुश ना होगी जितनी दादी चिमटे को देखकर होगी। तीन पैसों ही में तो उसे सब कुछ करना था और उन पैसों के इस उपयोग पर पछतावे की बिल्कुल जरूरत न थी। फिर अब तो चिमटा रुस्तम हिंद है और सभी खिलौने खिलौनों का बादशाह है। <clears throat> रास्ते में महमूद को भूख लगी। रास्ते में महमूद को भूख लगी। उसके बाप ने केले खाने को दिए। उसके बाप ने केले खाने को दिए थे। किसको? महमूद को। महमूद ने केवल हामिद को साजी बनाया। उसके अन्य मित्र मुंह ताकते रह गए। यह उस चिमटे का प्रसाद था। ग्यारह बजे गए, ग्यारह बजे गांव में हलचल मच गई। मेले वाले आ गए। मोहसिन की छोटी बहन ने दौड़कर बिश्ती उसके हाथ से छीन लिया और मारे खुशी के जो उछली तो मियाँ बिश्ती नीचे आ रहे और सुरलोक सिधारे। अंडरलाइन कीजिए सुरलोक सिधारे में। ये क्या है? एक मुहावरा है, इसका मतलब होता है नष्ट होना या मृत्यु लोक पहुंच जाना। इस पर भाई बहन में मारपीट हुई, दोनों खूब रोए। उनकी अम्मा यह शोर सुनकर बिगड़ी और दोनों को ऊपर से दो दो चांटे और लगाए। मियाँ नूरे के वकील का अंत उनके प्रतिष्ठा अनुकूल इससे ज़्यादा गौरव में हुआ। वकील जमीन पर या ताक पर तो नहीं बैठ सकता। जमीन वकील जो है जमीन पर या ताक पर तो नहीं बैठ सकता, उसकी मर्यादा का विचार तो रखना ही होगा। दीवार में दो खूंटियां गाड़ी गई, उन पर लकड़ी का एक पटरा रखा गया, पटरे पर कागज का कालीन बिछाया गया। वकील साहब राजा भोज की भांति सिंहासन पर विराजे। फ्रेंड्स, आगे का आगे का लेसन हम अगले वीडियो में देखेंगे। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।